हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class 8 book RS Aggarwal chapter 12 direct and inverse proportion exercise 12B question 5 से स्टार्ट करेंगे। बच्चों ये Exercise-12B की, अ, सेकंड वीडियो है। तो Question 5 है, 6 cows can graze a field in 28 days. How long would, uh, would 14 cows take it to graze the same field? अब बच्चों यहाँ पर क्या है, 6 काउस है वो एक फील्ड को 28 डेज में, अ, मतलब कि, अ, ख़त्म करती है, ठीक है ना, ग्रेज करती है मतलब घास खाती है उस, अ, फील्ड का। अब बच्चों यहाँ पर पूछा है हाउ लॉन्ग वुड 14 काउस। अब 14 काउस क्या करेंगे? अब बच्चों यहाँ पर क्या है, 6 काउ, यहाँ पर क्या है, काउस बढ़ गई हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, डेज क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर क्या है, एक चीज़ बढ़ रही है तो दूसरी चीज़ क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। तो यहाँ पर कौन सा फार्मूला लगा है, इन, ये, अ, इनवर्स प्रोपोर्शन वाला, ठीक है। तो क्वेश्चन को हमने कैसे लिखना है, अब यहाँ पर क्या है, how long would 14 cows take to graze the same field. अब हमने लिखना है let 14 cows, let 14 cows take x days to graze the same field, ठीक है। हमने यहाँ पर डेज को क्या मान लिया, एक्स मान लिया। अब हम बनाते हैं कॉलम, कॉलम बनाएंगे। यहाँ पर क्या लिखेंगे ऊपर हम, number of cows, number of cows, और यहाँ पर लिखेंगे नंबर ऑफ डेज, ठीक है। नंबर ऑफ काउस कितनी है, 6 है। नंबर ऑफ डेज कितने हुए, 28 डेज। और हमें क्या पूछा गया है, 14 काउस को, 14 काउस उस सेम फील्ड को ग्रेज करने में कितना टाइम लेगी, कितने दिन लेगी, ठीक है। तो दिन को हमने मान लिया था, डेज को हमने मान लिया था एक्स, और यहाँ पर आ गया 14। अब बच्चों अब यहाँ पर समझो कि ये इन्वर्स यहाँ पर प्रोपोर्शन क्यों है। अब देखो बच्चों, इन्वर्स प्रोपोर्शन का क्या मतलब होता है कि एक चीज़ अगर इंक्रीज हो रही है तो दूसरी चीज़ डिक्रीज होगी, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या है, सिक्स, अ, सिक्स काउस थे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, 28 डेज थे। अब यहाँ पर क्या है, काउस जो है इंक्रीज हो रहे हैं, काउ क्या हो रही है हमारी, इंक्रीज हो रही है, है ना।
तो अब यहाँ पर आप खुद बताओ, अगर सिक्स से काउ फोर्टीन हो जाती हैं तो हमें कम कम दिन लगेंगे। तो यहाँ पर क्या हो रहे हैं, डेज क्या हो रहे हैं, डिक्रीज हो रहे हैं, ठीक है। बस इतना सा आपको समझना है। अगर ये आपको समझ आ गया तो इसका मतलब कि आपको क्वेश्चन सॉल्व करना आ गया। तो अब ये यहाँ पर कौन सा लगेगा, this is the case of inverse proportion, this is the case of inverse proportion. बच्चों अब अगर आपने Part 1 वीडियो नहीं देखी है तो उसको ज़रूर देख लें, उसमें मैंने इसमें डिटेल में समझाया है कि inverse proportion में हम क्या करते हैं। वैसे मैं इस वीडियो में भी आपको बता देती हूँ। और आपको एक और बात बता, बताना चाहती हूँ, क्लास 8 के जितने भी हमने चैप्टर्स की वीडियो बनाई है सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर किसी भी वीडियो को देख सकते हैं। बच्चों अगर आप क्लास 6 और क्लास 7 के R S book R S Aggarwal के चैप्टर्स की वीडियो देखना चाहते हो, क्लास 6 और 7 की प्लेलिस्ट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, प्लेलिस्ट में जाकर किसी भी चैप्टर की वीडियो को देख सकते हैं। अब बच्चों ये है inverse proportion है, ठीक है। अगर आपने Part 1 वीडियो नहीं देखी है तब भी मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर देती हूँ। inverse proportion में क्या करते हैं कि हम इन जो टर्म्स को है आपस में मल्टीप्लाई करते हैं। तो 6 को मल्टीप्लाई करेंगे 28 और 14 को मल्टीप्लाई करेंगे एक्स से। अब बच्चों x की वैल्यू निकालनी है तो हमने x इधर लिख दिया। अब यहाँ पर हमने 6 मल्टीप्लाई 28 है, तो आपको पता ही है जो यहाँ पर क्या है न्यूमरेटर में है, ठीक है ना, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई में है तो यहाँ पर डिवाइड में डिनोमिनेटर में चले जाते हैं x की वैल्यू हमेशा। और ये 14 टू ज़ा ट्वेंटी होता है, 8 होता है, तो x की वैल्यू क्या आती है 12 आ गई, तो यहाँ कितना आ गया 12 डेज आ गया। तो बस सीधा आप आंसर में लिख दो। सो यहाँ यहाँ से स्टार्ट कर दो, 14 cows take 12 days to graze the same field। ठीक है बच्चों, इस तरह से आपने ये Question 5 को सॉल्व करना है। स्टूडेंट्स अब हम Question 6 करेंगे। Question 6 है, a car take 5 hours to reach a destination by travelling at the speed of 60 kilometre per hour. How long will it take when the car travels at the speed of 75 kilometre? अब बच्चों यहाँ पर क्या है, अगर 60 किलोमीटर की स्पीड पे अगर कार चलती है तो वो 5 आवर्स लेती है, ठीक है। अब वो कहता है कि अगर 75 किलोमीटर की स्पीड से चलेगी तो क्या होगा, तो हमारा क्या है टाइम कम लगेगा, ठीक है ना। 60 में तो टाइम ज़्यादा लग रहा है, तो अगर ये 75 हो गया तो हमारा क्या हो जाएगा, टाइम कम हो जाएगा, ठीक है। अब पहले तो इसको बताते हैं फिर मैं आपको समझाती हूँ। वैसे आपको समझ आ ही गया होगा कि यहाँ पर inverse proportion वाला लगेगा यहाँ पर। तो यहाँ पर कैसे लिखेंगे, अब हमने क्या लिख रहे हैं, कहाँ गया, हाँ, let How long will it take, let let यहाँ पर लिखेंगे लेट एक्स टाइम टेकन, क्योंकि हमने टाइम निकालना है ना, taken when the car travels at the speed of 75 kilometre, let x time taken when the car travels. सारा कुछ क्वेश्चन में भी होता है, वो क्वेश्चन में से देख सकते हो आप, ठीक है ना। Travels at the speed of 75 kilometre per hour, ठीक है ना, 75 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। अब हम यहाँ पर बॉक्स बनाते हैं, ठीक है। और यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, speed of car, speed of car, तो किसमें दिखे यूनिट लिखना है, किसमें है, किलोमीटर में, ठीक है। और टाइम टेकन यहाँ पर क्या आ जाएगा, इन आर, ठीक है, आर में हम टाइम ले रहे हैं। अब यहाँ पर स्पीड ऑफ कार क्या बताई थी, 60 और time 5, speed of car 60 time 5, और यहाँ पर हमने टाइम को एक्स मान लिया था और स्पीड दी हुई है 75। अब बच्चों यहाँ पर समझो, ये चीज़ आपको समझनी बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पर इन्वर्स जो प्रोपोर्शन वाला है कैसे लगेगा, ठीक है ना। Direct हमने Exercise-12A में क्वेश्चन सॉल्व किए थे, 12B में इन्वर्स प्रोपोर्शन वाले क्वेश्चंस हैं, बट आपको अगर मिक्स करके दे दिया जाए तो आपको, आपको पता चलना चाहिए कि हाँ भी हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर Direct लगेगा या इन्वर्स लगेगा, ठीक है। इस चीज़ को समझने की कोशिश करो। अब बच्चों यहाँ पर क्या है, स्पीड ऑफ कार क्या है, 60 थी, अब स्पीड ऑफ कार क्या होगी, इंक्रीज होगी, यहाँ पर क्या होगी, इंक्रीज होगी। और अगर ये 60 में 5 आवर्स का टाइम ले रही है, ठीक है ना, तो ऑब्वियसली 75 में कम लेगी, तो यहाँ पर क्या होगा, टाइम हमारा डिक्रीज हो रहा है। तो मैंने जो इन्वर्स का क्या बताया था आपको कि अगर एक चीज़ डिक्रीज हो रही है तो दूसरी चीज़ इंक्रीज हो रही है, तो हमने क्या लगाना फार्मूला, इन्वर्स प्रोपोर्शन का फार्मूला लगाना है। तो यहाँ पर लिखेंगे this is the case of inverse proportions, ठीक है बच्चों। अब हम क्या करेंगे, 60 into five, seventy five into x, x की वैल्यू को इधर ले आएंगे, 60 इंटू फाइव अपॉन सेवेंटी फाइव आ गया। अब ये किस पे कट जाएगा, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, 15 आ गया, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। फिफ्टीन फोर ज़ा कितना आ जाएगा, 16, तो x की वैल्यू यहाँ पर क्या आ गई, 4 4 आवर्स आ गई, ठीक है ना। एक्स की वैल्यू 4 आवर्स आ गई यहाँ पर, तो यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर एक्स की जगह लिख देंगे so 4 hours, 4 hours will take at the speed of 75 kilometre per hour. ठीक है बच्चों, इस तरह से आपने ये Question 6 को सॉल्व करना है। अब हम करते हैं Question 7। ठीक है, Question 7 क्या है? A factory requires 42 machine to produce a given number of articles in 56 days. मतलब कि कोई आर्टिकल उन्होंने प्रोड्यूस करना है तो 42 मशीन जो है 56 डेज में प्रोड्यूस करती हैं। How many machines would be required to produce the same number of articles in 48 days. अगर हमें सेम आर्टिकल अगर हमने 48 डेज में चाहिए तो कितनी मशीनों की रिक्वायरमेंट होगी। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर आप ये भी लिख सकते हो। अब यहाँ पर हमने क्या मानना है, एक्स मानना है, तो यहाँ पर लिख सकते हैं let X machine required to produce the same number of articles in 40 days. तो यहाँ हम लिखेंगे let X machine required, required to produce the same article, the same articles in 48 days. ठीक है, अब बनाते हैं हम बॉक्स, बॉक्स से आपको क्लियर होगा। ठीक है, अब यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, नंबर ऑफ मशीन्स, और यहाँ पर क्या लिखेंगे, नंबर ऑफ डेज। ठीक है, अब यहाँ पर कितना था, 42 मशीन्स था, 42 लिख दिया, और नंबर ऑफ डेज लिखा था 56, 56, और यहाँ पर डेज कितने हैं, 48 दिए, दिया हुआ है, और नंबर ऑफ मशीन्स हमने फाइंड आउट करनी है। अब बच्चों यहाँ पर देखो ना, अब यहाँ पर क्या हुआ, 42 डेज, यहाँ पर क्या है 56 डेज था, 42 मशीन्स थी, 56 डेज था। अब यहाँ पर डेज क्या है, डिक्रीज़ हो रहे हैं, डेज क्या हो रहे हैं, डिक्रीज़ हो रहे हैं। अगर डेज डिक्रीज़ होंगे तो हमें मशीन क्या चाहिए, मशीन क्या हो जाएगी, इंक्रीज़ हो जाएगी, तो मशीन्स यहाँ पर क्या हो जाएंगी, इंक्रीज़ हो जाएंगी। ठीक है, तो अब यहाँ पर ये, यहाँ पर कौन सा केस लगेगा, this is the case of inverse Proportions. ठीक है बच्चों, अब इनवर्स प्रोपोर्शन में करते हैं forty two into fifty six equal to x into forty eight. अब हमने x की वैल्यू लगा दें, x की वैल्यू को इधर लिख देंगे फोर्टी टू इंटू फिफ्टी सिक्स और x की वैल्यू डिनोमिनेटर में चल जाएगी फोर्टी एट, हाँ, और किस पे जाएगा ये सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, सेवन सेवन ज़ा कितना हो गया फोर्टी नाइन। तो हमें क्या है सो फोर्टी नाइन मशीन्स। ठीक है, अगर बच्चों यहाँ पर आप लेट एक्स मशीन रिक्वायर्ड तो ये यहाँ तक भी ठीक है, ठीक है ना, बट यहाँ पर आपने लिखना है so forty nine machines required to produce the same article articles in forty eight days. इस तरह से बच्चों आपने Question 7 को सॉल्व करना है। आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ आ गए होंगे। ठीक है बच्चों, कमेंट करके बताइए कि आपको ये क्वेश्चन समझ आए हैं या नहीं आए हैं। अब हम Question 8 को भी इसी वीडियो में कवर करेंगे। बच्चों Question 8 करेंगे। Seven taps of the same size fill a tank in one hour thirty six minutes. How long will eight taps of the same size will take to fill the tank? तो बच्चों सबसे पहले हमने क्या करना है, या तो आ, पहले तो हम ये आ, कर लेते हैं लेट, पहले हम लेट कर लेते हैं eight taps, eight taps of the same size, same size sorry size to take to fill the tank tank in X time. ठीक है ना, अब हम बॉक्स बनाते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, नंबर ऑफ टैप्स। अब बच्चों यहाँ पर क्या है, नंबर ऑफ टाइम नहीं, आ, क्या लिखेंगे यहाँ पर, time taken, sorry time taken. अब टाइम टेकन देखो बच्चों यहाँ पर क्या है, वन आवर थर्टी सिक्स मिनट्स हैं, तो आप इसको आवर में भी कन्वर्ट कर सकते हो। ठीक है, अगर आपने आवर में कन्वर्ट करना है तो आपने क्या करना है, थर्टी सिक्स को सिक्सटी से डिवाइड कर देना है। ठीक है, ये मैंने आपको पहले वीडियो में बताया है। अगर आप यहाँ पर आवर को मिनट में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो सिक्सटी को आप थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ठीक है, ये मैं आपको समझा देती हूँ। इन मिनट्स लिख लेते हैं आप, यहाँ पर हमने टाइम जो लिया है इन मिनट्स लिया है। ठीक है, तो अब यहाँ पर क्या है, सेवन टैप है और टाइम क्या है वन आवर थर्टी सिक्स मिनट्स। तो इसको सॉल्व करते हैं, इसको मिनट्स में कन्वर्ट करेंगे। One hour थर्टी सिक्स मिनट्स, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पर है वन आवर में कितने मिनट्स होते हैं, सिक्सटी, तो वन को हम सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, और यहाँ पर थर्टी सिक्स मिनट्स है, यहाँ पर ऐड करेंगे प्लस थर्टी सिक्स मिनट्स, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख भी सकते हो one hour equal to sixty minute, ठीक है। अब वन को सिक्सटी से मल्टीप्लाई सिक्सटी आया, प्लस थर्टी सिक्स कितना आ गया, नाइन्टी सिक्स, सॉरी नज़र ही नहीं आ रहा, नाइन्टी सिक्स मिनट्स आ गया, राइट बच्चे। अब यहाँ पर हमारे पास टाइम कितना आ गया मिनट्स में, नाइन्टी सिक्स आ गया। अब हमें पता है एट टैप्स, अब यहाँ पर एट टैप्स हैं। अब यहाँ पर हमने टाइम को मान लिया एक्स। अब बच्चों यहाँ पर देखो ये कौन सा प्रोपोर्शन है, पहले आप मुझे बताओ। सेवन टैप्स थे तो वो क्या कर रहा था, नाइन्टी सिक्स टाइम ले रहा था, नाइन्टी सिक्स मिनट ले रहा था। अब टैप हमारे इंक्रीज़ हो गए हैं, टैप यहाँ पर क्या हुए हैं, टैप इंक्रीज़ हो गए, तो ऑब्वियसली टाइम क्या होगा हमारा, डिक्रीज़ होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक चीज़ इंक्रीज़ हो रही है, दूसरी चीज़ डिक्रीज़ हो रही है, तो कौन सा यहाँ पर लगेगा, इनवर्स प्रोपोर्शन लगेगा। तो यहाँ पर लिखेंगे this is the case of inverse proportion, ठीक है बच्चे। अब इनवर्स प्रोपोर्शन का केस लगेगा तो हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, seven into ninety six equal to eight into x. अब x की वैल्यू निकाल लेते हैं, seven into ninety six upon eight, ठीक है। अब एट वन ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, ट्वेल्व को सेवन से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास कितना आ गया, एट्टी फोर मिनट आ गया, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पर क्या है, मिनट है, बट अगर आपने यहाँ पर मिनट में कन्वर्ट किए हैं तो आपको इसको आवर्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अब आवर्स में हम इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, अब हमें पता है कि वन आवर में कितने होते हैं, सिक्सटी मिनट्स होते हैं, तो वन आवर लिख दिया हमने। अब एट्टी फोर में से हमने सिक्सटी को माइनस किया तो हमारे पास आ गया ट्वेंटी फोर, तो कितना आ गया, वन आवर ट्वेंटी फोर मिनट्स, ठीक है। बस यहाँ पर लिख दो, so eight taps of the same size will take to fill the tank one hour twenty-four minutes. ठीक है बच्चों, इस तरह से आपने ये Question 8 को सॉल्व करना है। आई होप आपको ये Question 5 से लेकर 8 तक अच्छी तरह से समझ आ गए होंगे। अगर आपको कोई क्वेरी तो हमें मैसेज कर सकते हैं। बच्चों अगर आप क्लास 8 के जितने भी हमने चैप्टर्स की वीडियो बनाई है उन सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, अगर आप देखना चाहते हो तो वहाँ से देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगी है तो बच्चों प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Next video में हम Question 9 से स्टार्ट करेंगे।